Hey guys welcome back to my channel myself Prachi and होने वाली सी एम प्राची। गाइस हम लोग सी एफ आर सब्जेक्ट का CMA FINAL की मॉड्यूल डिस्कस करने वाले हैं आज, जो कि पेपर नंबर 17 है। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे इसमें A S one one three fair market fair value measurement. ठीक है, फेयर वैल्यू MEASUREMENT हम लोग डिस्कस करने वाले हैं गाइस। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस देखो, इस, इस, इस ए एस का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ये क्या करेगा, डिफाइन करेगा फेयर मार्केट वैल्यू। ठीक है, फिर फ्रेमवर्क को डिसाइड करेगा कि कैसे ही करेंगे। देखो अपन कर तो लेते डिसाइड कि करना है, बट कैसे करोगे यार, और उसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट की ज़रूरत है। जैसे कि एकदम मस्त एग्जांपल लेती हूँ मैं आपको। आपको करना है CMA, ठीक है, अब आपको CMA करना तो है, बट उसको, उसको करोगे कैसे, ठीक है, तो उसका प्रोसीजरल पार्ट है कि पहले फाउंडेशन होता है, फिर इंटर होता है, फिर फाइनल होता है, तो फ्रेमवर्क एक, ठीक है। उसके बाद फिर रिक्वायरमेंट क्या क्या लगेगी, बारहवीं पास तो होना ही पड़ेगा कम से कम, कम से कम बारहवीं पास, नहीं तो ग्रेजुएशन अगर तो है तो इंटर से भी जा सकते हो। तो रिक्वायरमेंट पता करना है अपन को, ठीक है। फिर स्कोप, स्कोप देखते तो it apply when another Ind AS requirement permits, जब हम लोग को बाकी लोग परमिट करते हैं तब जाके हम लोग इसको मेजर और इसको डिस्क्लोज करते हैं, ठीक है। But except the case of ये कुछ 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 इंडेक्स दिए जिसमें ये अप्लाई होता है और कुछ कुछ दिए जिसमें अप्लाई नहीं होता है, ठीक है गाइस। ये लर्न करने वाली चीज़ आप लर्न कर लेना। डेफिनेशन, डेफिनेशन में एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखो, जो fair value is defined as a price that would be received to sell an asset और paid to transfer a liability in orderly transaction between the market participants at MEASUREMENT date. मतलब किसी भी पर्टिकुलर डेट के दिन अगर आप कोई एसेट लेके जाते हो और उसका जो पैसे मिलते हैं उसको अपन बोलते हैं फेयर वैल्यू, मतलब सही प्राइस। मतलब अगर आप जा रहे हो कुछ एसेट लेके या कुछ लायबिलिटी को हटाने, तो उसके, उसके बिहाफ में आपको जो पैसे मिल रहे हैं या आपको देने पड़ रहे हैं, तो उसी को अपन बोलते हैं फेयर वैल्यू, ठीक है गाइस। उसके बाद फिर fair value is market based MEASUREMENT। ये एक मार्केट बेस्ड MEASUREMENT होता है, एंटिटी स्पेसिफिक तो नहीं होता है, क्योंकि मार्केट में जाके प्राइस पता चलेगा ना, आप अपने मन से कुछ भी थोड़ी नहीं लगा दोगे, ठीक है। इसलिए फेयर वैल्यू तो मार्केट बेस्ड होता है। अगर एमसीक्यूज में आ गया कौन सा बेस्ड होता है तो बताना मार्केट बेस्ड होता है, ठीक है। The use of value and entry value of entity is not relevant. Value आप क्या सोचते हो उसके बारे में, आपके यार आप अगर सोचोगे ना तो आप अपनी इमोशंस जोड़ दोगे, और मार्केट में इमोशंस नहीं चलते, ठीक है। आप उससे कितने इमोशनल अटैच हो वो आप जानते हो, और आपके लिए वो कितनी चीज़ कीमती है, बट सामने वाला नहीं जानता ना उस चीज़ को, वो नहीं कॉस्ट, वो वैल्यू नहीं करता आपके इमोशंस की, ठीक है। तो इसलिए आप क्या यूज़ किए हो और आपकी क्या, आप उस उस चीज़ से क्या वैल्यू है उसकी आपके लिए कोई फ़ायदा नहीं है, उस कोई रिलेवेंट नहीं है उस चीज़ का। नॉर्मल वो क्या मार्केट में जो उसकी वैल्यू मिल रही है वही फाइनल वैल्यू होती है, ठीक है गाइस। उसके बाद फिर मेजर कैसे करेंगे अपन इसको? तो मेजर करने की करेक्टरिस्टिक्स दी हुई है। देखो सबसे measurement affect by the characteristic of asset और liability that is relevant for market participant. तुम्हारे लिए उसकी क्या वैल्यू है वो मैटर नहीं करती, मैं बार बार बोल रही हूँ मार्केट के पार्टिसिपेंट के लिए क्या वैल्यू है। मार्केट मार्केट जो डिसाइड करेगा ना वही उसका फाइनल होता है। तो देखो सबसे पहले तो कंडीशन देखेगा आपके सामान की, असेट की और लोकेशन देखेगा। सबसे पहले तो कंडीशन देखेंगे कि अच्छी कंडीशन है तो इतना प्राइस, वर्किंग कंडीशन है तो इतनी प्राइस, और अगर नॉन वर्किंग है तो इतनी प्राइस। और आखिर रखी कहाँ है हमारे, मतलब अगर आस पास रखी होगी तो थोड़ी ज़्यादा कम वैल्यू रहेगी, बहुत दूर रखी रहेगी तो ज़्यादा वैल्यू होगी, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन भी तो लगता है ना। वैल्यू इन द सेंस मैं हमेशा पैसों के रिलेवेंट में यहाँ पे वैल्यू बोल रही हूँ, ठीक है, वैल्यू। फिर रिस्ट्रिक्शंस, इस इस असेट को लगाने के क्या रिस्ट्रिक्शंस है, मतलब रोक टोक क्या क्या है इसकी, ठीक है। तो फिर ये MEASUREMENT पे अपन को देखना पड़ता है। देन नेक्स्ट क्या है, the asset and liability measure at a fair value might be either of the following standalone asset, मतलब वो खुद ही सफिशिएंट हो, जैसे एसी है तो एसी जो रहती है वो सेल्फ सफिशिएंट होती है, उसको किसी की जरूरत नहीं है, ठीक है। And the group of asset, group of asset में मतलब जो कैश जनरेट करने में मदद करते हैं, जैसे कि कोई कोई सी मशीन होती है, जैसे कि प्रिंटर ले लिया अपन, तो प्रिंटर एक स्टैंड अलोन नहीं हो सकता, क्योंकि प्रिंटर में अपन को कमांड देना पड़ेगा तब जाके तो प्रिंटर प्रिंट करेगा ना, तो उसके लिए कमांड देने के लिए एक और असेट की ज़रूरत पड़ती है, तो दो असेट तो चाहिए ही कम से कम। तो ग्रुप ऑफ एसेट्स, जैसे कि कंप्यूटर का एग्जांपल ले लेते हैं, कंप्यूटर अपने माउस अपने कीबोर्ड के बिना थोड़ी ना सेल होगा यार, मतलब मॉनिटर आप खरीद भी सकते हो बट वो ग्रुप ऑफ एसेट के साथ ही यूजफुल होगा ना, तो वो देखते हैं अपन कि वो स्टैंड अलोन है या ग्रुप में है, उसकी कंडीशन, लोकेशन और रिस्ट्रिक्शन, ठीक है। MEASUREMENT का ये मैं आपको पढ़ा दी हूँ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं transaction. The transaction of exchange of asset और liability, it's not actual the assumed transaction. It is required that the transaction must be an orderly transaction. It is not forced transaction, forced liquidation or distress sale. मतलब कोई भी चीज़ आप फोर्स नहीं होनी चाहिए, ऑर्डरली ट्रांजेक्शन होनी चाहिए वो एक, ठीक है। The fair market measurement assume that the transaction to sell the asset और transfer the liability takes place either the principal market of asset, मतलब जो मेन मार्केट है उसका, जैसे जैसे कि मैं रायपुर में रहती हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे सदर बाजार में ज्वेलरी मिलती है, सदर बाजार में बुक्स मिलती हैं और शास्त्री मार्केट में सब्जी मिलती है। तो यार देखो मार्केट के वाइज ही वहाँ के पर्टिकुलरली वो जगह वो चीज़ के लिए फेमस है। जैसे ताजमहल सिर्फ आपको आगरा में मिलेगा, ठीक है, कुतुब मीनार आपको सिर्फ दिल्ली में मिलेगा। वैसी हर चीज़ का एक मार्केट होता है, तो वैसी प्रिंसिपल मार्केट में तो अपन उसको फेयर मार्केट देख सकते हैं। और अगर प्रिंसिपल मार्केट नहीं है किसी चीज़ का, ठीक है, तो उस केस में जहाँ पर वो एडवांटेज अपन को सबसे ज़्यादा मिल रही है उस सामान की, वो मान लेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं इसका एग्जांपल लेती हूँ, प्रिंसिपल मार्केट एग्जिस्ट नहीं करता, मतलब पेंटिंग्स, जो पेंटिंग्स होती है वो क्या होती है, एक, एक आर्टिस्ट की मन में जो रहता है या फिर जो भी रहता है वो उसमें निकालता है और वो चीज़ सिमिलर नहीं हो सकती किसी और से, भले कॉपी वाली होती है बट ऐसे जो फेमस पेंटर्स होते हैं और जो लोग बनाते हैं और जो सेल करते हैं उन लोग की पेंटिंग के आपको प्रिंसिपल मार्केट नहीं मिलेगा। तो फिर उसमें जो सबसे ज़्यादा एडवांटेज लग रहा है उस मतलब जो कह सकते हैं कि जो कोई भी बायर उस पे उस चीज़ को देने के लिए रेडी हो जाए उसके लिए जितने पैसे, वही उसका फेयर मार्केट वैल्यू हो जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर in in case of absent of evidence और to the contrary the market in which the entity would normally enter into transaction to sell the asset और transfer the liability presumed to be the principal market in absence of principal market and most advantage market. अगर आप प्रिंसिपल मार्केट नहीं खोज पा रहे हो और सबसे ज़्यादा एडवांटेज वाला मार्केट भी नहीं खोज पा रहे हो, ठीक है, तो उस केस में आप क्या करोगे कि अगर ये दोनों नहीं है तो जो एंटिटी नॉर्मल जहाँ पर एंटर करता है वहाँ पर जो प्राइस मिल रहा है आप उस प्राइस को ले लो, ठीक है। Next, if there is a principal market for the asset and liability, the fair market measurement shall represent the price in that market, whether the price directly estimated using another valuation technique, even if the different market is potential more advantage or more measurement dates. देखो गाइस, अगर आपको प्रिंसिपल मार्केट मिल गया और उसके अलावा दूसरा मार्केट भी मिल गया तो सबका प्राइस आप एक साथ लिख दो एक बार, ठीक है। फिर क्या करेंगे, the principal market shall consider, और उसके फिर जो प्रिंसिपल मार्केट रहेगा उसी को कंसीडर करना है, बट आप एक बार लिख के रख लो उसको डेट के साथ, ठीक है। अब मार्केट से पार्टिसिपेट क्या होते हैं, जो लोग आपके सामान में बेस्ट इंटरेस्ट दिखाएं उनको बोलते हैं मार्केट पार्टिसिपेट्स, ठीक है। प्राइस क्या होता है, the price is the principal market use to measure the fair work, जहाँ प्राइस फेयर मार्केट का जहाँ पर मिलता है जिस प्रिंसिपल मार्केट में उसको बोलते हैं। Application of non financial assets, application कैसे करेंगे अपन नॉन फाइनेंशियल असेट्स का। जो लोग नॉन फाइनेंशियल असेट्स होते हैं जैसे कि अपन ह्यूमन रिसोर्स मान लेते हैं, वो नॉन फाइनेंशियल रिसोर्सेज होते हैं, ठीक है। A fair fair market measurement of non financial asset taken place into the market participate ability to generate economical benefit for using the asset in highest and the best use by selling in order to market participate that would be use the asset in the highest and best use. मतलब बोल रहा है कि अगर अगर कोई भी चीज़ है जो नॉन फाइनेंशियल असेट है, मतलब जो फाइनेंशियल असेट नहीं है, ठीक है, तो आप क्या करोगे उसको आप देखोगे कि उससे अपन बना क्या सकते हैं। समझ लो कि एक एक इंसान है, ठीक है, एक ह्यूमन बीइंग है। अब ह्यूमन बीइंग समझ लो कि इसको काम नहीं आता कुछ भी, कुछ नहीं आता, ठीक है, और आपने आपके साथ वो दो साल काम किया, फॉर एग्जाम्पल आपका आर्टिकल बन के काम किया सीए ऑफिस में, आर्टिकल सीएमए ऑफिस में आर्टिकल बन के काम किया, तो अब तो वो सीख गया रिटर्न फाइलिंग करना, अब तो वो बहुत कुछ सीख गया है, ठीक है। तो अब वो अपना रिज्यूम बनाएगा और अपने रिज्यूम में लिखेगा मेरे को ये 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 आता है। तो गाइस अब तो इसकी वैल्यू हो गई ना, ये एक नॉन फाइनेंशियल असेट है, अब इसकी वैल्यू इसके रिज्यूम में लिखी हुई है। जो कंपनी इसको जितना पैसा देने के लिए रेडी हो जाएगी, हम मान लेंगे कि इस इंसान की उतनी वैल्यू है, क्योंकि वो आउटपुट बना के देगा ना उस हिसाब से, ठीक है।
Next, the highest and the best use determined in perspective of market participate even if entity indeed to different uses. An entity currently used for non-financial activities is presumed to be the highest and the best for use for unless the market or other factors suggested the different use of market participate to maximize the value. इसकी वैल्यू बढ़ाने के लिए ना आप उसे दूसरे काम भी करवा के देखिए, शायद हो सकता है कि वहाँ से उसकी वैल्यू और इंक्रीज हो जाए। मतलब समझ लीजिए कि अगर यहाँ पे अपन रिज्यूम में लिखे, सिर्फ यही लिखे कि अपना एजुकेशन बैकग्राउंड बस लिखना है और वर्क एक्सपीरियंस लिखना है और हम उसी के बेसिस में आपको हायर करेंगे, तो उस केस में हो सकता है कि उसकी वैल्यू आपके लिए कम हो। बट अगर आप, आप देखोगे कि बाकी, बाकी qualification, other cultural activity, sports, ये सब भी अगर आप ध्यान रखते हुए अगर उसको रखोगे अपनी कंपनी में, तो हो सकता है कि उसकी वैल्यू ज़्यादा हो जाए, ठीक है, क्योंकि पर्सन टू पर्सन डिफर करता है ना इंटरेस्ट और उसकी वैल्यू, ठीक है। फिर next, if the highest and the best use of asset can be used by asset in combination with other assets and the other liability, the fair market value of asset also should be received the current transaction to be sale. मतलब बोल रहे हैं कि अगर आप कंबाइन करते हो दो असेट को और उसके बाद उसको यूज करते हो तो हो सकता है वो ज़्यादा वैल्यूबल हो। जैसे कि आप समझ लो कि हर यार हर इंसान ना एक चीज़ में बेस्ट होता है। मैं बहुत अच्छे एग्जांपल लेती हूँ, समझ लो कि मेरे को एक कोचिंग सेंटर खोलना है फॉर एग्जांपल, और मैं अकेली टीचर रहूँगी वहाँ पर, तो मैं एकदम स्पेशलिस्ट तो नहीं हो सकती ना सारे सब्जेक्ट में। मैं पढ़ा सब सकती हूँ बट मैं एकदम स्पेशल नॉलेज तो नहीं दे सकती किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, क्योंकि मैं ऑल सब्जेक्ट टीचर हूँ। जैसे नर्सरी में पढ़ाते हैं बच्चे लोग को, एक ही मैडम रहती है, सब चीज़ वही पढ़ाती है। बट जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हो, जैसे जैसे आप कॉलेज में जाते हो, ये प्रोफेशनल जगह आते हो, तो यहाँ पर पर्टिकुलरली कोई भी टीचर रहता है वो एक सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट में फोकस करता है, ठीक है। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि अगर मैं अकेले कोचिंग खोलूंगी ना तो मेरी उतनी नहीं चलेगी जितनी अगर मैं एक कोचिंग खोल के मैं खुद एक सब्जेक्ट पढ़ाऊँ और बाकी चार टीचर को रखूँ चार सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए, तो हम लोग पांच लोग हो जाएंगे, मतलब हम कंबाइंड हो गए, बहुत सारे एसेट है ना हम लोग भी तो, ठीक है, तो हम पांच एसेट हो गए एक बिजनेस में, तो हमारा बिजनेस ज़्यादा जल्दी जल्दी ग्रो होगा, सबकी गुडविल अलग अलग रहेगी, उससे जल्दी जल्दी ग्रो होगा बिजनेस। और मैं अकेले करते रहूँगी तो धीरे धीरे बिजनेस ग्रो होगा, ठीक है। फिर if the highest and best use of asset is use stand alone, और अगर वो स्टैंड अलोन अकेले ही बहुत सेल्फ सफिशिएंट है कि वो सब कुछ कर सकता है, तो फिर बहुत अच्छी बात है। मतलब वैल्यू अपन निकालने के डिफरेंट डिफरेंट वेज सीख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो देखो नॉन फाइनेंशियल एसेट में अपन क्या क्या सीखे हैं। सबसे पहले तो अपन उसकी नॉर्मल वैल्यू देखेंगे मार्केट पार्टिसिपेट में जाके, अगर वो नहीं मिल पाता तो अपन क्या देखते हैं कि वो मैक्सिमम क्या कर सकता है, दूसरे काम भी, अभी जो काम कर रहा है वो और दूसरे काम भी, ठीक है। उसके फिर कॉम्बाइन करेंगे उसको दूसरे सेट के साथ और स्टैंड अलोन करके देखेंगे, ठीक है। फिर next, application of liability and entity in own equity investments. The transfer of liability or equity own investment assume that a liability would remain outstanding and the market participant transferee would be required a full the obligation. The liability would not be settled in counterparty or otherwise extinguished on the measurement date.
इसमें ये बोल रहा है कि एप्लीकेशन जब अपन करते हैं ना लाइबिलिटी का एंटिटी के ओन इक्विटी इंस्ट्रूमेंट में, अगर वो अपना ओन इक्विटी इंस्ट्रूमेंट दे देता है तो अगर आप किसी लाइबिलिटी समझ लो कि आपकी किसी से लाइबिलिटी थी, आपको समझ लो किसी को एक हज़ार रुपये देना था, ठीक है, और आप क्या किया अपना इक्विटी शेयर्स दे दिया उसको, तो यार लाइबिलिटी साइड पे ही दिख रहा था अभी तक वो इंसान खड़ा था और अभी भी वो आपके लाइबिलिटी साइड साइड पे ही है क्योंकि शेयर्स लाइबिलिटी साइड पे होते हैं, तो बोल रहा है कि अभी भी वहीं पे खड़ा रहेगा वो, ठीक है, उसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं आएगा। फिर नीचे क्या लिखा है कि an entity own equity instrument can remain outstanding in the market participate transferee would be right and responsibility associate with transfer, मतलब इंस्ट्रूमेंट के साथ जुड़े हुए जो राइट्स है और रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो उसमें उसके अंदर आ जाएँगे जी, ठीक है। और जो इंस्ट्रूमेंट है वो not be cancel otherwise instrument, ठीक है, नॉट सो रेलेवेंट। आगे बढ़ते हैं। Non performance risk, non performance risk क्या होता है यार? The fair market value of liability reflects the effect of non-performance risk. Non-performance risk include but may not be limited the entity own credit risk. Non-performance risk, okay, मेरे को समझ में आ गया। देखो नॉन परफॉर्मेंस रिस्क क्या होता है कि यार नॉन परफॉर्मेंस रिस्क ना बहुत अच्छे से आप रिलेट कर पाओगे, पता है कैसे? आप, आप CMA कर रहे हो, कभी ज़िंदगी में पॉइंट ऑफ टाइम में कभी भी ऐसा लगा को ना लेट्स क्विट, मेरे को तो लगता है कभी कभी, ठीक है। तो हर किसी को कभी ना कभी किसी ना किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे लगता है कि यार छोड़ देते हैं ना करके। तो जो नॉन परफॉर्मेंस रिस्क है मतलब वो आप एक्टिविटी परफॉर्म करने वाले थे, उसको नहीं परफॉर्म करने का कितना रिस्क है ये ना अपन अभी अपन CMA कर रहे हैं तो वो अपन तो यहाँ पे ये जर्नी हमारी हम यहाँ पे खड़े होकर अभी सोच रहे हैं, बट जो इंसान यहाँ पे खड़े होकर सोचता है ना कि ये मैं कब सोचूँगा और उससे मैं अपने मतलब अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाया और मैं वापस पीछे आ गया, तो, तो ये रिस्क हुआ ना। लोगों में रहता है, मतलब बहुत सारे लोग यार इंटरमीडिएट क्लियर कर देते, छोड़ देते हैं, इंटरमीडिएट ना क्लियर करके छोड़ देते हैं, तो यार पैसा तो लग गया ना, रिस्क तो होता है ना। आपको ये सोचना है यहाँ पे खड़े होके कि मैं छोड़ दिया तो, तो रिस्क, तो रिस्क यहाँ पे रह के सोचा जाता है, यहाँ पे रह के नहीं सोचा जाता, ठीक है। तो वही है नॉन परफॉर्मेंस रिस्क, कोई काम को नहीं करने का क्या रिस्क है। अब उसकी वैल्यू कैसे रिकॉग्नाइज करोगे आप, तो कैसे रिकॉग्नाइज करोगे यार, आप, आप खुद ही सोचो कि उसकी वैल्यू क्या हो सकती है। मतलब अगर अपन कंटेंट नहीं पढ़ेंगे तो अपना खुद का दिमाग भी तो है ना हमारे पास, कि आप CMA अगर इंटरमीडिएट लेवल पे छोड़ देते हो तो उसका क्या रिस्क है, क्या नुकसान होगा गाइस उससे आपको। आपकी इंटरमीडिएट पहुँचने तक की जितने भी सेक्रीफाइसेस है और जितने भी आपने पैसे लगाए हैं सब कुछ वेस्ट हो जाएगा।
ठीक है, तो वो उसका वैल्यू होता है। अब अपन देख लेते हैं कंटेंट में क्या वैल्यू लिखा है। तो देखो, if another India is required to permit, अरे यार मेरे को बहुत बेकार लगता है इसका स्कोप पढ़ना। ठीक है, बोल रहा है कि अगर कोई दूसरा एस कुछ और बताता है तो हो सकता है कि डिफर हो, बेचारा ये नन्हा है ऐसे ही सबकी बात मानता है, ये सबसे छोटू बच्चा घर का। ठीक है, अपन देखते हैं कि कैसे निकालते हैं। Valuation techniques and entity use the valuation technique. सबसे पहले अपन वैल्यूएशन टेक्निक निकाल लगाएँगे कि इसका कॉस्ट कैसे निकाला जाए। ठीक है, sufficient data are available to measure. अगर सफिशिएंट डाटा है ना मेजर करने का, जैसे कि फॉर एग्जांपल मस्त से कि आप, आप सोचोगे भी इंटर क्विट करने का, तो आप सोचोगे इंटरमीडिएट में मेरे को लगा था कोचिंग का फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ और फॉर्म फाइलिंग वगैरह का वही फाइव टेन थाउजेंड, ट्रांसपोर्टेशन लगा था, हॉस्टल गया था, खाना वगैरह लगा था, मैं अपनी फैमिली से इतने साल दूर था। तो देखो गाइस, जब तक आप मॉनेटरी टर्म्स में देख रहे थे आप कैलकुलेट कर पा रहे थे, बट जैसे ही आप सोचे कि यार फैमिली से दूर था, अपने भाई की शादी अटेंड नहीं की थी यार, भाई के बर्थडे में नहीं गया था और दोस्त के बर्थडे में नहीं गया था, और उसकी वैल्यू कैसे निकालोगे? <laughs> ठीक है, तो वही आगे पढ़ेंगे अपन इतने बड़े में पूरा चीज़ में। ठीक है, ठीक है, तो पहले जब तक अपना निकल सकता है मैक्सिमम यूज़ करके रिसोर्सेज अपन वो करेंगे। पहला काम जो मैं आपको बताई थी, पहले जो जो खर्चा आपने किया उसको देख लोगे आप। फिर क्या देखोगे, थ्री वाइडर वैल्यूएशन टेक्निक्स और टेक्निक्स है, जैसे कि the market approach uses prices and other relevant information to generate the market trans market transaction involving the identical and comparable same asset and liability. अगर आपको उस चीज़ की वैल्यू नहीं मिल रही तो उसको कंपेयर करो सेम, सेम असेट और लायबिलिटी से। तो आप कैसे कंपेयर करोगे बताए, ऐसे ऐसे कंपेयर करोगे यार, अम, यार तू बर्थडे में गया था ना उसके, तेरे को कितना मजा आया बताना। <laughs> मतलब नहीं हो सकता वो तो कैलकुलेट, ठीक है, बट असेट लायबिलिटी तो कंपेयर हो सकता है, तो आप असेट लायबिलिटी को कंपेयर कर लो और फिर देख लो। ठीक है, next the cost approach reflects the amount that would be required to currently to replace the service capacity of asset. For the perspective of market participant seller, the price would be received. The asset is based on the cost of market participant buyer to acquire or construct a substitute assets for comparable utilities. मतलब अपन देखेंगे कि इसका क्या सब्स्टिट्यूट है, उसके सब्स्टिट्यूट कॉस्ट वगैरह अपन देखेंगे नेक्स्ट में। ठीक है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट, सब्स्टिट्यूट कॉस्ट, ये सब देखेंगे। थर्ड में क्या करेंगे, इनकम अप्रोच है। फ्यूचर, अब फ्यूचर में जाके अपन को कितना पैसा कमा के दे देता है। जैसे कि अगर आप CMA कंप्लीट कर लेते, इंटरमीडिएट में आप ऐसे सोच रहे हो कि नहीं करूँगा, अगर आप कर लेते तो फिर आप कितने ज़्यादा अमीर होते हैं। ठीक है, कितनी सारी आपकी वेल्थ होती, कितना आपकी गुडविल होती, कितना आपका, अ, सोसाइटी में रिकग्नाइजेशन होता। ठीक है, तो वो सब आपकी इनकम स्टेटमेंट, मतलब वैसे भी आप वैल्यू क्रिएट कर सकते हो अपनी, अपने आप को मोटिवेट फील करवा सकते हो।
ठीक है, तो अपन इसके हायरार्की देख लेते हैं क्या क्या है। लेवल वन टू थ्री तीन हायरार्की इसमें। पहला क्या है, level one input are quoted in active market for identifiable asset. सबसे पहले तो अपन आइडेंटिफाई करेंगे असेट्स लायबिलिटी और फिर उसको कोट करेंगे उसके हिसाब से प्राइस। सेकंड क्या करेंगे अपन, input are input other than quoted price within level one and that are observe for the asset और लायबिलिटी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। जो इनपुट है वो इनपुट रह जाएँगे ऊपर कोटेड प्राइस के लिए, ठीक है, और उसको फिर ऑब्जर्व करेंगे अपन इनडायरेक्टली और डायरेक्टली। फिर थर्ड क्या करेंगे, unobservation of input for an asset और लायबिलिटी। अनऑब्जर्व करेंगे मतलब अभी तक अपन उसको ऑब्जर्व कर रहे थे, अब नहीं करेंगे उसको ऑब्जर्व, ठीक है। तो the fair market value hierarchy give the highest priority, मतलब अपन को तीनों तीन लेवल पे जब अपन अपने सामान को रख के देखेंगे ना तो अपन को पता चल जाएगा कि सबसे ज़्यादा हाईएस्ट प्रायोरिटी किसमें है, फिर वो चूज कर लेंगे अपन। डिस्क्लोजर क्या देना पड़ता है, डिस्क्लोजर करके वीडियो खत्म होगी, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और डिस्कस करेंगे गाइस, ठीक है। सो तो नहीं रहे हो ना यार, बोर तो नहीं लग रहा है? एग्जाम्पल मैं अच्छे देने की कोशिश करती हूँ ताकि आप जागते रहे। <laughs> तो चलो, disclosure of fair market value measurement, fair market value measurement का डिस्क्लोजर क्या देंगे? अभी जो ऊपर में पढ़े हो ना वही डिस्क्लोज करोगे, कुछ नया नहीं रहेगा, देख लेना इसमें, ठीक है। तो चलो देखते हैं। An entity shall disclose information that helps user. Wow, entity वो डिस्क्लोज करेगी जो हेल्प करेगा यूजर्स को फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है, सही बात है, यही तो करेंगे। Next, for assets and liability measure at a fair market value recurring and non recurring basis. Non recurring और रिकरिंग की बेसिस में अपन देखेंगे। सेकंड देखेंगे अपन फेयर मार्केट MEASUREMENT, जब अपन थर्ड लेवल में जब थे ना उसका देखेंगे। फिर ये ए पॉइंट था, बी पॉइंट में क्या है कि जो एंटिटी वो डिस्क्लोज करेगी minimum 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 information about the assets measure किए थे जिसमें, ठीक है। आफ्टर जब वो बुक वैल्यू में रिकग्नाइज करेगी उसके बाद कम से कम इन्फॉर्मेशन क्या क्या बताएगी कि मैं मेरे रिकरिंग और non recurring fair market value क्या है एंड ऑफ रिपोर्टिंग पीरियड, ठीक है। फिर आप बताओगे रिकरिंग और नॉन रिकरिंग वैल्यू क्या है हमारी after level one two three, recurring और नॉन रिकरिंग लेवल टू के बाद क्या है, रिकरिंग और non recurring level two and three के बाद क्या है, recurring and non recurring after level three क्या है। इतना ईजी है, एक ही लाइन लिख लो तुम सबके साथ कॉम्बिनेशन बना बना के बना बना के लिख देना, ठीक है। तो चलो वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Bye bye, stay safe, stay healthy and all the best for your exams.